Hello everyone, welcome to my YouTube channel tutor Jyoti Kapoor. I am Jyoti Kapoor. बच्चों, मैंने अपने लास्ट वीडियो में आपको करवाया था fraction to decimal कैसे चेंज करते हैं। उसी टॉपिक को कंटिन्यू करते हुए आज हमारे पास class 6th NCERT maths की बुक चैप्टर एक्सरसाइज 8.1 का टॉपिक है। सेम क्वेश्चन है, fraction to decimal में चेंज करना है। क्वेश्चन नंबर 4 आएगा एक्सरसाइज 8.1 में। इसमें भी हमें फ्रैक्शंस में स्टेटमेंट दे रखी है, उसे हमें डेसिमल में चेंज करना है। तो बच्चों वीडियो को एंड तक जरूर देखें, तभी आपको टॉपिक अच्छे से क्लियर हो पाएगा। अब स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक। मैंने अपने लास्ट वीडियो में आपको करवाया था कि जो हमारा डिनोमिनेटर होता है वो 10 आए, 100 आए या 1000 आए, तो हमें डेसिमल कैसे राइट करना है। उसके बाद अब हमारे पास डिजिट्स हैं, न्यूमरेटर में भी हमारे पास डिजिट आया हुआ है, डिनोमिनेटर में भी डिजिट है। इसको हमने फ्रैक्शन, फ्रैक्शन में दे रखा है, डेसिमल में चेंज करना है। तो क्या करना है बच्चों, हमारा जो न्यूमरेटर है उसको हम बीच में रख के डिनोमिनेटर से डिवाइड करेंगे। चाहे हमारा न्यूमरेटर स्मॉल है या ग्रेटर है नीचे डिनोमिनेटर से, फिर भी हमें क्या करना है, न्यूमरेटर को हमेशा बीच में राइट करना है। It means dividend की जगह पे राइट करना है और डिवाइजर की जगह पे हमें नीचे वाला डिनोमिनेटर राइट करके सम निकालना है। अब सम उस ऐसे निकालना है कि पूरा पूरा हमें सम डिवाइड करना है, उसमें रिमाइंडर नहीं आना चाहिए। तो 2 के टेबल में देखेंगे 3 नहीं आता, 2 1 ज़ा 2। अब इसे माइनस करेंगे, 3 में से 2 कट किया 1, लेकिन हमारा रिमाइंडर निकल रहा है। निकल अगर रिमाइंडर आ रहा है तो हम डेसिमल में नहीं निकाल सकते, तो उसके लिए क्या करेंगे, हम एक ज़ीरो अपनी तरफ से ऐड कर लेंगे। ज़ीरो ऐड करने के बाद अब हम ऊपर से ले लेंगे ज़ीरो, बन गया नंबर 10। 2 के टेबल में आएगा 10, 2 1 ज़ा 2, 2 2 ज़ा 4, 2 3 ज़ा 6, 2 4 ज़ा 8 एंड 2 5 ज़ा 10। अब हो गया पूरा पूरा डिवाइड, हमारे पास रिमाइंडर नहीं बचा। अब हमें क्या देखना है कि हमने कितनी ज़ीरो एक्स्ट्रा लिया है, ओनली 1 ज़ीरो एक्स्ट्रा लिया है। हमारा आंसर आया था 15, हमने जितनी ज़ीरो एक्स्ट्रा लिया है तो हमें उसी डिजिट्स के आगे पॉइंट डालना है। अगर वन, वन ज़ीरो लिया है तो 1 डिजिट के आगे पॉइंट। अगर हम मान लो यहाँ 2 डिजिट लेते, 2 ज़ीरो लेते, तो हम यहाँ क्या करते, 2 डिजिट के आगे पॉइंट, 1 2 एंड यहाँ हमारा डेसिमल का साइन आता, तो हमारा आंसर ये होता। यहाँ हमने ओनली 1 ज़ीरो एक्स्ट्रा ली है पूरा पूरा डिवाइड करने के लिए, तो 1 डिजिट के आगे पॉइंट आएगा। It means हमारा नंबर 5 के आगे डेसिमल का साइन आएगा, तो हमारा 3/2 का डेसिमल फॉर्म आएगी 1.5। नेक्स्ट है हमारे पास 2/5।
अब इसमें भी क्या करना है, न्यूमरेटर को हमने बीच में रख के डिनोमिनेटर से हमें डिवाइड करना है। मैंने आपको पहले भी बताया, अगर न्यूमरेटर हमारा स्मॉल है तो कोई बात नहीं, लेकिन हमें न्यूमरेटर को हमेशा बीच में राइट करके डिनोमिनेटर से डिवाइड करना है। अब फाइव के टेबल में देखेंगे टू नहीं आता, तो क्या कर देंगे, पहले ही ज़ीरो ले लेंगे पूरा पूरा डिवाइड करने के लिए। फाइव के टेबल में ट्वेंटी आएगा, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी। तो अब हमारा रिमाइंडर क्या आ गया, ज़ीरो। तो बच्चों हमने कितने ज़ीरो एक्स्ट्रा ऐड की है, ओनली वन। तो हमारा आंसर फोर था। वन डिजिट के आगे हमें पॉइंट डालना है और आगे हम खाली नहीं ऐसे राइट कर सकते, तो हमारा आंसर आएगा ज़ीरो पॉइंट फोर। बिल्कुल इजी वे और इजी ट्रिक के साथ आप लोग ऐसे डेसिमल के साइन सम निकाल सकते हैं। मोर एग्जाम्पल है हमारे पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमें मिक्स फ्रैक्शन में दे रखा है थ्री थ्री बाय फाइव को हमें फ्रैक्शन पहले मिक्स फ्रैक्शन से इम्प्रॉपर में लाना है, फिर उसका फ्रैक्शन से डेसिमल में लाना है। अब ये क्वेश्चन कैसे करेंगे, हमें इम्प्रॉपर में लाने के लिए नीचे वाले डिजिट को होल नंबर से मल्टीप्लाई करके और ऊपर न्यूमरेटर जो नंबर है उससे हमें प्लस करना है। फाइव का टेबल पहले थ्री तक करेंगे, हमारा नंबर आएगा फिफ्टीन और ऊपर हमें थ्री से इसे प्लस करना है तो फिफ्टीन और थ्री हमारा नंबर न्यूमरेटर क्या हो जाएगा एटीन और denominator as it is write करेंगे, अगर फाइव है तो फाइव, टू है तो टू। और न्यूमरेटर कैसे लगाना है, पहले हम डिनोमिनेटर को होल नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और जो आंसर आएगा उसको ऊपर वाले नंबर it means numerator से प्लस कर देंगे। फिफ्टीन और थ्री हमारा नंबर आ जाएगा एटीन, एटीन बाय फाइव हमारा इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में हो गया। तो अब बच्चों हमें फ्रैक्शन से लेके डेसिमल में चेंज करना है, तो कैसे करेंगे, जैसे मैंने लास्ट सम में बताया था, न्यूमरेटर को बीच में रख के डिनोमिनेटर से डिवाइड करेंगे। अब फाइव के टेबल में एटीन या एटीन से स्मॉल आएगा, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, माइनस करेंगे, एट में से फाइव गए थ्री, वन में से वन गई ज़ीरो। अब हमारा रिमाइंडर बच रहा है, लेकिन हमें रिमाइंडर नहीं निकालना क्योंकि हमें इसे डेसिमल में डालना है, तो उसके लिए हम एक ज़ीरो अपनी तरफ से एक्स्ट्रा ले लेंगे। ज़ीरो एक्स्ट्रा ली, अब हम उसे नीचे उतारेंगे, नंबर बन जाएगा थर्टी। अब फाइव के टेबल में देखेंगे थर्टी बच्चों, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी। अब इसे माइनस करेंगे, ज़ीरो में से ज़ीरो कट की ज़ीरो, थ्री में से थ्री कट किया ज़ीरो, ज़ीरो हमारा रिमाइंडर आ गया, थर्टी सिक्स हमारा क्वोशंट आ गया। अब हमें देखना है कि हमने कितनी एक्स्ट्रा डिजिट, कितनी एक्स्ट्रा ज़ीरो लिया, हमने ओनली वन ज़ीरो एक्स्ट्रा लिया है। तो बच्चों हमें वन डिजिट के आगे डेसिमल का साइन पुट करना है, तो ये हमारा आंसर आ जाएगा एटीन बाय फाइव का हमारा डेसिमल फॉर्म हो जाएगी थ्री पॉइंट सिक्स।
नेक्स्ट क्वेश्चन है इलेवन बाय फाइव, इसे भी हमें ऐसे डेसिमल में सॉल्व करना है। इलेवन को हमें बीच में राइट करके हमारा डिविजर आएगा फाइव। अब हम डिवाइड करेंगे, फाइव के टेबल में देखेंगे इलेवन नहीं आता तो फाइव टू ज़ा टेन। अब माइनस करेंगे, वन में से ज़ीरो कट की वन, वन में से वन गए ज़ीरो। अब हमारा रिमाइंडर निकल रहा है, लेकिन हमें डेसिमल में डालने के लिए रिमाइंडर नहीं निकालना, तो क्या करेंगे हम डिविडेंड की जगह वन ज़ीरो एक्स्ट्रा ऐड कर देंगे। अब वो ज़ीरो हम नीचे उतारेंगे तो हमारा नंबर बन जाएगा टेन। तो बच्चों फाइव के टेबल में टेन आएगा, फाइव टू ज़ा टेन, टेन में से टेन कट की ज़ीरो, it means हमारा रिमाइंडर नहीं आया और हमारा क्वेश्चन आया ट्वेंटी टू। ट्वेंटी टू आने के बाद अब हमें इसमें डेसिमल का साइन कैसे पुट करना है, हमने कितनी ज़ीरो एक्स्ट्रा लिया है, ओनली वन, तो हमें लास्ट डिजिट स्किप करके उसके आगे पॉइंट डालना है। इट मीन्स वन डिजिट के लेफ्ट साइड वन डाल डेसिमल का साइन डालना है, तो हमारा आंसर आ जाएगा टू पॉइंट टू। तो ये था बच्चों इलेवन बाय फाइव का डेसिमल बनेगा टू पॉइंट टू। ये था fraction to decimals के सम। अगर आपको इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो मुझे आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो बच्चों मिलते हैं अगले एक नए टॉपिक के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए stay safe, stay home and stay healthy.